प्यारे बच्चों, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो का नया नोटिफिकेशन मिल सके। लाइक और शेयर भी ज़रूर कर देना।
नमस्कार छात्रों। तो छात्रों, आज हम करेंगे बाल महाभारत कथा का चौसर खेल और द्रौपदी की व्यथा के MCQ. तो चलो शुरू करते हैं। धृतराष्ट्र की बात मानकर पांडवों के पास कौन आया? कौन आया था? जल्दी बताओ। श्री कृष्ण गए थे पांडवों के पास, विदुर गए थे या फिर अर्जुन गए थे? तो बच्चों, धृतराष्ट्र की बात मान मानकर पांडवों के पास कौन गए थे? उनके मंत्री विदुर, धृतराष्ट्र के मंत्री। खेल के लिए खंबा मंडप कहाँ बनाया गया था? कहाँ बनाया गया था खेल के लिए खंबा मंडप? हस्तिनापुर में, इंद्रप्रस्थ में या फिर वन में? तो जो बच्चे बोल रहे हैं इंद्रप्रस्थ में, वह तो हैं गलत। हस्तिनापुर में ही खेल मंडप बनाया गया था। पासा कौन फेंक रहा था? कौन पासा फेंक रहा था? कौन सा खेल खेल रहे हैं ये? चौसर का। और चौसर के खेल में क्या होते हैं? पासे। तो पासा कौन फेंक रहा था? भीष्म, कर्ण या फिर शकुनी? तो ये तो सबको पता है कि पासा कौन फेंकता था, मामा शकुनी। अंत में शकुनी ने युधिष्ठिर को किसे दाम पर लगाने को कहा था? शकुनी ने किसे बोला था युधिष्ठिर को कि किसको दाम पर लगाओ? माद्री को, कुंती को या फिर द्रौपदी को? जो बच्चे बोल रहे हैं द्रौपदी को, बिल्कुल सही जवाब। तो युधिष्ठिर को उन्होंने द्रौपदी को दाम पर लगाने के लिए कह दिया था। चौसर के खेल में युधिष्ठिर ने अंत में किसे दाम पर लगाया था? ये दो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछे जा सकते हैं। किसे दाम पर लगाया था? कुंती को, द्रौपदी को या फिर गंगा को? सबसे अंत में उन्होंने द्रौपदी को ही दाम पर लगाया था। यु युयुत्सु जो था किसका पुत्र था? जल्दी से बताओ किसका पुत्र था युयुत्सु? द्रोण का, पांडु का या फिर धृतराष्ट्र का? तो बच्चों, ये बहुत ही कम बच्चों को पता होगा कि युयुत्सु जो था वह धृतराष्ट्र का सबसे छोटा बेटा था।
द्रौपदी को बलपूर्वक कौन लाया था? कौन लेकर आया था वो द्रौपदी को बलपूर्वक? दुशासन, भीम या फिर अर्जुन? कौन लाया था बलपूर्वक दुशासन द्रौपदी को? दुशासन। धृतराष्ट्र का कौन सा पुत्र द्रौपदी को दाम पर लगाने से संतप्त हो उठा? कौन सा पुत्र था जो द्रौपदी को दाम पर लगाने के लिए यानी कि संतप्त था? दुर्योधन, युत्सुसु या नकुल? तो युयुत्सु जो था वह संतप्त हो उठा जब द्रौपदी को दाम पर लगाने की बात कही गई, मीन अचंभित हो गया। दुर्योधन ने विदुर को क्या आदेश दिया? क्या आदेश दिया था? रनिवास से माला लेकर आओ, रनिवास से माधुरी को लाओ, या फिर रनिवास को से द्रौपदी को लाओ। तो बच्चों, दुर्योधन ने विदुर को रनिवास से द्रौपदी को लाने के लिए कहा था, आदेश दिया था।
मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा then don't forget to like, share and subscribe to my channel and also press the bell icon for more updates.